अरे राइवल जी कौन से तर्ज पर मुझे ढोलक बजाना है? कौन सी गजल गाने जा रहे हो? जिस गजल को आप गाने जा रहे हो उस गजल को मुझे अच्छे से पहले समझा दिजिए क्योंकि मैं ढोलक जब बजाना स्टर्ट करता हूँ न तो इतना भयानक ढोलक बजती है, इतनी भयानक ढोलक बजती है, कि मौज आ जाती है, और मेरा ऐसा तरज बजाओंगा, ऐसा तरज, लेकिन गजल कुछ ऐसा सुनाओं, कि मज़ आ जाए हमको भी, सुन करके ऐसी ढोलक बजाओंगा, कि लोग सुनते सुनते तंग रह जाएंग कि यहाँ पे बिलकुल आनंद आ जाए क्योंकि गजल डर्द बरे गजल सुनने का कुछ अलग ही मज़ा होता है तो मैं आज सुनाओंगा गजल डर्द बरे इतने अच्छे अच्छे गजल सुनाओंगा कि आप देखते रह जाओगे यहाँ अगर मौदी जी हमारा साथ देंगे तो मैं बहुत अच्छे से गजल जानता हूँ और ऐसा गजल सुनाओंगा ये लोग सुनते सुनते डंग रह जाएंगे चलिए मौदी जी आप फरमाईए कौन सा गजल मैं सुना दू आज योगी जी आप भी बता सकते हो कौन सी गजल में सुनाओं जिसमें आप लोगों को लगता है कि जमता को मजा आएगा वो गजल में सुनाओंगा चलिए मोधी जी मोधी चचा आप बता दो कैसे सुनाओं कौन सी गजल सुनाओं अनन्द ना आए तो बताना और ऐसी ढोलक बजनी चाहिए ऐसे मंजीरे बजने चाहिए यहाँ भी जो बैटे लोग बिलकुल आनंद में हो जाएं अरे देखो राहूल भाया यह एक चीज मैं आपको बताओंगा बिलकुल कारंटी के साथ मैं मंजीरे तो बहुत अच्छे से बजाता हूँ मंजीरा बजाने में मैं मसूर आदमी हूँ यह तो सब लोग जानते हैं लेकिन एक चीज मैं कहूंगा कि मंजीरा तो जब मैं बजाओंगा जब गजल आपका दर्द भरा हो बिलकुल क्योंकि जिन्दगी में बहुत ज़्यादा दर्द है जिन्दगी में दर्द है तो दर्द भरा गजल बिलकुल सुनना चाहिए और हर्मोनियम ऐसा बजाओं ऐसा नाकिन धुन बजादो बात में कि मौज आजाए जनता जूम पड़े यह चीज मैं चाहिता हूँ चलिए राहूल जी आप स्टार्ट करिए कोई दर्द भरा गजल भाई लोग वीडियो लाइक कर और चैनल को सब्सक्राइब तुम भी बताओ थोड़ा सा क्योंकि यह तर्बूज कैसे बिकेगा योगी जी तुम हाथ में लेकर तर्बूज तो इतनी देर से बैठे हो इससे तो कुछ होने वाला है नहीं ये बोनी बट्टा तो कुछ हो नहीं रहा है अब इतना मन उदास चल रहा है कुछ समझ नहीं आ रहा है अरे हाँ लालो चच्चा एकदम सही कह रहे हो इतनी गर्मी पढ़ रही है इतनी भेंकर गर्मी पढ़ रही है उपर से तर्बूज की बिक्री नहीं हो रही है तो क्या करें अब हमें समझ नहीं आ रहा है चार दिन से लगातार बैटे मैं सोच रहा हूं कोई अच्छा खासा बेपारी मुनाफे वाला जो देने वाला मिल जाएं तो हम अपना यहां तर्बूज भेंज देंगे अब सुबा से कोई आता है कोई दो रुपे किलो मांगता है कोई पांच रुपे किलो मांगता है मुझे समझ नहीं आ रहा है अब की बार तो तर्बूज में साजा डारी करके बड़ा ही नुक्सान होने वाला है कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे यह बात बताओं मोदी चचा कुछ बत बता नहीं है अब बताओं ये तर्बूज जो तुम धर रखे हों यहां पे हमको पार्टनर सिब में तो जोड़ लिया तुमने लेकिन एक चीज तुमने देखा नहीं ये तर्बूज देखो मेरे हाथ में कितना सड़ा हुआ है अभी दो करहां काये हुए थे उन्होंने पुझ कहां से लेंगे मैं सोच रहा हूँ कोई भी ब्यापारी यहां जाए उसको उद्दा मद्दा बेंच करके कहानी खतम करते हैं और आज से पार्टनर से बिलकुल खतम करते हैं बिजनस में जो भी करना होगा अकेले करेंगे कुछ भी हो जाएं यह हम योगी के साथ कर कोई बात नहीं भाई लोग वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब अरे क्या हुआ आप लोग यहां पर लाइन लगा के बैटे हो एकदम क्या हुआ यहां पर इतनी दूद की साइकल लेके बैटे हो आप लोग हरताल कर रख क्यों क्या लगता है क्योंकि आज महले में अ बार निकल के आएं करिब 10 बज रहें अभी तक चाही नहीं भली है अभी मैं सोच रहा हूं कि दूद आएगा दूद वाला तो भी दिखाई नहीं दे रहा गेरा बजने जा रहे हैं ऐसे दूद देने से हमें क्या पाइदा हम तो पैसे देते हैं यह क्या बात हुई कि आप लोग दूद लेकर नहीं पहुचे यहां क्यों खड़े हैं मुझे फौरण बताईएं अरे देखो नितेश बाबू हम यहां से नहीं जाएंगे जब तक नहीं जाएंगे हम अपना हर्ताल जारी कर रखेंगे बिलकुल दूद नहीं पहुचेगा किसी के आहां पे क्यों नह बात कान खोल करके गौर से सुनना क्योंकि मेरा दूद 50 रुपे लीटर बिकता है अभी इतनी महेंगाई के हिसाब से हमारा दूद काट 70 रुपे लीटर बिकना चाहिए क्योंकि सारा उनकत जो बैसका चारा सब कुछ महेंगा हो रहा है मेरा दूद थोड़ी आप लोग एक रुपे बढ़ा के नहीं देते हो मेरा दूद जब तक 70 रुपे शाट रुपे नहीं बिकेगा तब तक हम दूद नहीं दे पाएंगे हम ऐसे हरदाल बीच रोड पे हंगामा करेंगे खड़े रहेंगे कुछ भी हो जाएगा मैं बताए दे रहा हूँ अरे केजरी वाल भाया ये गरीब आदमी कहां से खरीदेगा कहां से काएगा गरीब की कोई मजबूरी समच रहा है क्या हम लोग तो ले नहीं पाएंगे 40 रुपे लीटर हम बताओं इतना महेंगाई हो रखिये तो हम कहां से दूद करीदेंगे अब तुभी बताओं योगी जी कुछ बताते क्यों नहीं हो मुझे कुछ भी बताओं तभी मुझे समझ आएगा अरे बैया मैं क्या करूँ ये तो सरकार से बोलो मुझसे क्यों बोल रहा हूँ मैं तो दूद वाला हूँ मेरा दुद्ध महेंगा जब तक नहीं बिकेगा जब तक मैं दूद्ध नहीं दूँगा बस मैं इतना जानता हूं पाउडर घोल घोल करके चाह बनाओ वो और जब दिक्कत नहीं है हम यहाँ पे इतना पिट्रोल लगाते हैं गाड़ी में सब कुछ करते हैं मेरा दूद नहीं बिकता मेंगा भाई लोग वीडियो लाइक कर चले